करनी पड़ेगी कि आपके पास करंट कितने आउट है, उसका तीन महीने से जो है COS letter नहीं है, आज उसका ड्राफ्ट रिप्लाई आता है या कोई ईमेल आता है तो आप उनको जो है एविडेंस वगैरह। अगर आप भी COS letter का वेट कर रहे हैं, आपको भी दो महीने, तीन महीने, चार महीने हो गए हैं और आपका कॉस का कुछ अपडेट नहीं है, काफ़ी टाइम से आप लोग अप्लाई कर रखा है और अभी तक जो है आप लोगों का COS letter नहीं आया, so I would like to tell you कि मैं जो है आपको कुछ टॉप फोर या फाइव रीजंस बताता हूँ जिसकी वजह से जो है COS letter delay या फिर रिजेक्ट हुआ है। ठीक है, ये मेरा experience है, पाँच या छः महीने का experience है विद ऑल द research और जो भी अभी आर्टिकल्स आ रहे हैं, पब्लिश हो रहे हैं, न्यूज़ में चल रहा है, उन सारी चीज़ों को लेके this is just my personal opinion कि ये कोई जो है गवर्नमेंट ने जो है पब्लिश नहीं किया, कोई भी जो है आर्टिकल गवर्नमेंट ने नहीं किया है कि COS letter इस वजह से डिले हो रहा है। This is my personal research, उसके बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ कि COS letter डिलेज क्यों हो रहे हैं। ठीक है, सो वीडियो पे जंप करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो लोग मेरे वीडियो पे पहली बार आए हुए हैं, सो मैं उनके लिए बता देता हूँ कि मेरा नाम है सौरभ और मैं यूके में रहता हूँ और मैं 2021 से जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है बना रहा हूँ यहाँ पर आप लोगों के लिए। ठीक है, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और वीडियो को सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली वीडियोज़ जो है आप लोगों के पास पहुँचते रहें। ठीक है फ्रेंड्स, सो टॉपिक में आते हैं और इसको डिस्कस करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि पहला जो मेन रीज़न है COS letter delay और रिजेक्शन का, इससे पहले क्या हुआ था कि बहुत सारे लोगों ने अपने छोटी-छोटी कंपनियां खोली, उनको रजिस्टर्ड कराया और उनका स्पॉन्सरशिप लाइसेंस जो है लिया और वो जो है स्पॉन्सरशिप लाइसेंस किसी गलत तरीके से बेचना स्टार्ट कर दिया कि पाँच एम्प्लॉय दस एम्प्लॉय हम करेंगे, और फिर वो आगे जो है फर्दर जो है एक एजेंसीज के तरीके से आप मान लीजिए कि उन्होंने अपना एजेंसी का नाम रजिस्टर्ड किया, फॉरेन से बुलाए लोगों को, पैसे लिए और उनको जो स्पॉन्सरशिप लेटर प्रोवाइड किया और उनको फिर बोल दिया कि आप यहाँ आ जाइएगा, हम आपको जो है जॉब प्रोवाइड करा देंगे। लेकिन उसके बाद जो है उनको कोई जॉब नहीं मिली। एक ये रीज़न है, जब उनके होम ऑफिस के नोटिस में ये आया उसके बाद से जो है उन्होंने सारे COS letter जो है डिले प्लस इन्वेस्टिगेशंस करना स्टार्ट कर दिया और बहुत सारे COS letter जो है रिजेक्ट भी हुए हैं। ठीक है, ये था मेरा पहला पॉइंट। दूसरा, इसी को फर्दर कनेक्ट करते हुए अब उसके बाद हुआ क्या है कि अब गवर्नमेंट ने जो है इम्प्लीमेंट कर दिया है, जो अभी आपका रूल आया था लास्ट दो महीने पहले, कि आपका जो COS letter है वो सीक्यूसी अप्रूव्ड केयर होम से होना चाहिए। मायने की है कि CQC means care quality commission. ठीक है, ये एक संस्था है जो अप्रूव्ड करती है कि हाँ ये केयर होम जो है इस रेटिंग पे जो है आपका चल रहा है, इसकी ग्रेडिंग आप ऐसा मान लीजिएगा कि जैसे कि फूड इंस्पेक्शन जा फूड इंस्पेक्टर जो है रेस्टोरेंट में जाता है और उसकी रेटिंग देता है कि इसकी कितनी रेटिंग है, उसी हिसाब से जो है सीक्यूसी करता है जो कि केयर होम्स के लिए होता है। ठीक है, अगर आपका COS letter जो है सीक्यूसी अप्रूव्ड में नहीं आता है तो आपका COS letter नहीं आएगा। ये डैम श्योर है कि अब आपका COS letter नहीं आएगा। आपको किसी एक ऐसी एजेंसीज को पकड़ना होगा या ऐसे केयर होम को पकड़ना पड़ेगा जो सीक्यूसी अप्रूव्ड हो।
तीसरा रीज़न निकल के आया कि जो अभी बहुत सारे रूल्स इंप्लीमेंट हुए हैं तो गवर्नमेंट जो है चेक कर रही है क्या आप उस नए रूल के अकॉर्डिंगली जो है उस पर फुलफिल कर रहे हैं उसकी रिक्वायरमेंट को या नहीं कर रहे हैं। अगर वो फुलफिल नहीं है तो वो आपसे फर्दर इन्फॉर्मेशन मांगेंगे, फर्दर एविडेंस मांगेंगे। अगर आप जो है फर्दर एविडेंस प्रोवाइड कराने में सक्षम नहीं रहे, आप अगर कैपेबल नहीं रहे, तो फिर आपका वीज़ा जो है, सॉरी COS letter जो है आपको अप्रूव नहीं होगा, आपका COS letter आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। ये डिले और रिजेक्शन दोनों के मैं रीज़न बता रहा हूँ आपको, ठीक है। जो रीज़न निकल के आया है वो ये निकल के आया है कि अभी गवर्नमेंट ने इतने रिस्ट्रिक्शंस डाल रखे हैं आउट ऑफ कंट्री से जो है new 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 salary threshold की लिमिटेशंस उन्होंने बढ़ा दी है, आपकी रिक्वायरमेंट जो है बढ़ा दी, जिसकी वजह से जो है गवर्नमेंट कह रही है कि आप बाहर के लोगों को जो है आप COS letter बाद में दीजिए, जो यहाँ पर लोकल हैं उनको आप पहले प्रायोरिटी भी दीजिए, क्योंकि उनका टारगेट है कि बाहर की कंट्री से लोग जो है कम से कम आए, ठीक है। ये चौथा रीज़न है जो कि अभी जो है न्यूज़ में बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है, बहुत ज़्यादा चल रहा है कि जो है माइग्रेंट्स जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उनको बाहर निकालने का क्या-क्या तरीका है, प्लस गवर्नमेंट के अभी इलेक्शन वगैरह भी आ रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है रीज़न में है जो COS letter को भी इम्पैक्ट कर रही हैं, ठीक है। अगर आप जो है सफिशिएंट, अब अगर आपने, मैंने आपको बताया इससे पहले कि अगर आपने सफिशिएंट जो है जो उनका प्रोटोकॉल है वो अगर आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली मैच नहीं हुआ, सो आपको वो COS letter आपका रिजेक्ट कर देंगे या फिर आपका डिले हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो पांचवा बहुत ही मेजर जो रीज़न निकल के आया, बहुत ही इंपॉर्टेंट रीज़न निकल के आया कि अब कंपनीज क्या कर रही हैं, सिस्टर कंसर्न्स कंपनी या पेरेंट कंपनी जो है अप्लाई कर रही हैं। जैसे सपोज दैट कि चार केयर होम है या पांच केयर होम है या पांच कंपनीज हैं, वो एक ही नाम से रजिस्टर्ड है, तो वो पेरेंट कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं जो रिजेक्शन नहीं हुआ है, तो होम ऑफिस जो है उन पेरेंट कंपनीज के भी जो है डॉक्यूमेंट्स चेक कर रहा है कि COS letter सही जगह से यूज हो रहे हैं, सही जगह से COS letter जो है आ, क्या बोलते हैं उनका कोडिंग जो है सही डल रही है नहीं डल रही है। पता चल रहा है कि बंदा जो है काम कर रहा है किचन में या फिर जो है आ, काम कर रहा है हाउसकीपिंग में और उसको कोडिंग जो है किसी और चीज़ के लगा के आ, से काम करवा रहे हैं केयर का, ठीक है। वो सारी चीज़ें भी जो है चेक हो रही हैं। प्लस इस बार होम ऑफिस ने बोला है कि आपको मतलब एम्प्लॉयर को ये चीज़ डिस्क्लोज करनी पड़ेगी कि आपके पास करंट कितने आवर्स लेफ्ट हैं। अगर आपके पास सौ आवर्स लेफ्ट हैं तो आपकी रिक्वायरमेंट एक बंदे की है, दो बंदे की है, तीन बंदे की है, उसी हिसाब से आपको COS letter रिलीज होगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन था, ये पांच रीजंस थे जिसकी वजह से जो है COS letter जो है डिले हो रहा है प्लस रिजेक्ट हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। सो मैंने देखा है बहुत सारे लोगों के COS letter आ भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि COS letter आ नहीं रहे हैं, बट बशर्ते यह है कि अभी तक जो है यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट पे या यूके गवर्नमेंट ने ये डिक्लेयर नहीं किया है कि हम इस इस रीज़न से जो है कॉस आपका डिले या फिर हम रिजेक्ट कर रहे हैं। This is just my personal opinion, ठीक है। इसमें कोई भी जो है किसी का गवर्नमेंट का कोई वेबसाइट का कोई रोल नहीं है। सो, मेरे ये ओपिनियन है। सो, आप लोगों के लिए मैंने सजेशन के लिए जो है बताया, जो मेरे फ्रेंड्स बोलते रहते हैं अभी एक मेरी फ्रेंड है, उसका तीन महीने से जो है COS letter नहीं है, आज उसका ड्राफ्ट COS letter आया है, ठीक है, उसका ड्राफ्ट COS letter आया, वो भी जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। मेरे पास भी फ़ोन आया कि इसमें क्या क्या चेंजेस करने चाहिए, नहीं करने चाहिए। सो, वो मैं आपको बता रहा हूँ कि COS letter में इस बार टाइम लग रहा है। सो पैनिक मत होइएगा, जस्ट वेट एंड वॉच। अगर आपके पास कोई रिप्लाई आता है या कोई ईमेल आता है तो आप उनको जो है एविडेंस वगैरह प्रोवाइड करिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक जरूर करिएगा और do subscribe my channel. Thank you.